Hello guys, welcome back to my YouTube channel career flux with Prince. तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है post card, how to write a post card. तो चलिए हम आज की इस वीडियो में बताते हैं कि आप लोग कैसे पोस्ट कार्ड लिख सकते हैं। तो हम लोग क्वेश्चन के साथ बताएंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम आपको सिखाते हैं कि आप पोस्ट कार्ड कैसे लिख सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे प्लेस लिखना है, फिर डेट लिखना है। जैसे कि आप प्लेस जहाँ से लिख रहे हैं, जैसे आप विक्रमगंज से लिख रहे हैं तो आपको विक्रमगंज लिख देना है। फिर उसके बाद डेट लिखना है, आपको डेट पूरा फुल लिखना है। जैसे आज twenty two January two thousand twenty twenty आपको ऐसा लिखना है। फिर उसके नीचे आपको सोल्यूशन लिखना है, फिर उसके नीचे कंटेंट लिखना है और सबसे फर्स्ट में पोस्ट कार्ड नंबर वन। और फिर आपको ये सब लिखने के बाद बॉक्स को बंद कर देना है। बॉक्स इज कंपलसरी. दोस्तों वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो मैं जो समझा रहा हूँ आपको समझ में नहीं आएगा। तो आप लोग कृपया वीडियो को एंड तक देखें। अब यहाँ पे पोस्ट कार्ड नंबर टू, सबसे पहले आपको वैसे ही सिंपली करना है कि आपको एक बॉक्स बना देना है। बॉक्स बनाने के बाद आपको उस बॉक्स को फिफ्टी बाई फिफ्टी भाग में डिवाइड कर देना है, मतलब कि उसको आधा कर देना है। फिर उसके लेफ्ट साइड में आपको लिखना है कॉम्प्लेमेंट्री क्लोज, मतलब कि आपको उसमें पूरा लिख देना है। जैसे कि आप मतलब आपको किसी ने वॉच देते हैं तो आपको वहाँ पे लिख देना है I thanking you very much I, मतलब कि आपको कॉम्प्लेमेंट्री क्लोज लिख देना है। फिर उसके नीचे सेंडर नेम और उसके राइट साइड में आपको सबसे ऊपर में स्टाम्प लिख देना है। फिर उसके नीचे आपको रिसीवर का पूरा नाम लिखना है, फिर कंप्लीट एड्रेस लिखना है और फिर सबसे नीचे पिन लिखना है। तो चलिए आप लोग तो यहाँ तक समझ गए। अब हम लोग अपना क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे हम आपको बहुत ही एक सिंपल क्वेश्चन दिखाने वाले हैं। तो चलिए मेरा क्वेश्चन जो कहता है हम उसको पढ़ के फिर उसके बाद आंसर करते हैं। तो suppose you are Rakesh, your uncle has sent you an alarm clock on your birthday, write a post card thanking him. तो चलिए हम लोग सिंपली पोस्ट कार्ड को लिखते हैं। आप लोग सीख भी जाएंगे कि हम लोग कैसे पोस्ट कार्ड को लिखते हैं। तो यहाँ पे हम जैसे कि पटना से लिख रहे हैं तो आपको यहाँ पे पटना लिख देना है। फिर उसके नीचे आपको पूरा फुल डेट लिख देना है। फिर उसके बाद आपको my dear uncle, I thank you for the alarm clock, I like it very much, in fact it is the best among all the gifts. आपको सेम ऐसे ही लिख देना है और फिर आपको इसको एक बॉक्स बना देना है। मैंने उस वीडियो में भी बताया था कि बॉक्स इज कंपलसरी, तो आप लोग ध्यान रखें कि बॉक्स छूटे नहीं, नहीं तो पोस्ट कार्ड हमारा गलत हो सकता है। तो दोस्तों वो तो हमारा पोस्ट कार्ड नंबर वन था और ये पोस्ट कार्ड नंबर टू। तो सबसे पहले आपको एक बॉक्स बना देना है और बॉक्स बनाने के बाद आपको उसको आधा कर देना है, मतलब कि आपको बीच में एक लाइन कर देना है। और फिर लाइन खींचने के बाद आपको लेफ्ट साइड में लिखना है it is beautiful and useful me I missed you a lot on this occasion your lovingly Rakesh. क्योंकि राकेश ही भेज रहा है तो आपको सिर्फ ले राइट साइड में आपको लिखना है सबसे फर्स्ट में अष्टाम और फिर मिस्टर रणधीर सिंह, मतलब कि receiver name mister Randhir Singh जो है वो रिसीवर है, आरा रोड, सिलौटा, विक्रमगंज, रोहतास, बिहार। और फिर आपको नीचे पिन लिखना है और आपको बॉक्स को बना देना है। तो चलिए कितना इजी तरीक़ों से मैंने बताया कि आप लोग पोस्ट कार्ड कैसे लिख सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।